Hello everyone, welcome to SS Education class. तो आज हम लोग जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस का जो एक सीरीज़ चला रहे थे, जिसको मैं आप लोगों के प्रिपरेशन को चेक करने के लिए इस सीरीज़ को बना रहा हूँ। तो ये जो सीरीज़ है इसको लेके आगे बढ़ते हैं और आज उसका पार्ट 2 है। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं। आप लोग क्या करिए इसमें कि आप लोग पहले थोड़ा पॉज कर लीजिए वीडियो को और उसके बाद आंसर देखिए। पहले आप लोग सोच लीजिए इसका आंसर क्या है। गलत हुआ तो भी कोई बात नहीं, सही हुआ तो भी कोई बात नहीं, आप लोग अपना खुद का प्रिपरेशन चेक कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला जो है, आज का पहला क्वेश्चन है, Who among the following received the patronage of Koch King Naranarayan? Naranarayan का, अ, नरनारायण जो कोच किंग थे उनका पेट्रोनेज मतलब, अ, उन पेट्रोनेज क्या होता है, मतलब कुछ जो हम लोग आजकल जिसको हम लोग मतलब बोलते हैं ना कि, अ, स्पॉन्सर करना, तो वैसे ही कुछ स्पॉन्सरशिप पेट्रोनेज उनके अंडर उनको, उम, रखा जाता था, वो लोग उसके अंदर ही सब कुछ अपना काम वाम करते थे। तो ये जो है, अ, उनको थोड़ा, अ, अ, हेल्प कर देना, तो ये होता है पेट्रोनेज। तो किन, किन के बारे में बात हो रहा है? क्या वो शंकरदेव है, अनंत कंडली है, पुरुषोत्तम विद्यावागीश है, या फिर ऑल ऑफ दिस है? तो आप लोग इसका आंसर सोचिए। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑल ऑफ दिस, मतलब इधर में से सा-, सभी को नरनारायण ने पेट्रोनेज किया था। शंकरदेव, अनंत कंडली, पुरुषोत्तम विद्यावंगे, विद्यावागीश। नेक्स्ट आज का क्वेश्चन जो है वो है, which of the following Ahom ruler assume the title of Swarganarayan? तो स्वर्गनारायण जो टाइटल है ये कौन से अहोम रूलर को दिया गया था? तो ऑप्शंस में है सुदांगफा, सुहुंगमुंग, सुकलेंगमुंग, सुलिकफा। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है सुहुंगमुंग। सुहुंगमुंग का नाम, अ, टाइटल स्वर्गनारायण दिया गया था, स्वर्गनारायण टाइटल दिया गया था सुहुंगमुंग को। Next, the uprising of Pathorighat took place in which year? तो पाथुरीघाट का जो अपराइजिंग है वो कौन से साल में हुआ था? पाथुरीघाट, ये इसका डिटेल्ड वीडियो भी मैं बनाऊंगा बाद में, पर अभी के लिए आप लोग आंसर बताइए कि पाथुरीघाट का जो अपराइजिंग हुआ था वो कब हुआ था? ऑप्शन 1864, 1894, 1826, 1869।
तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है 1894। 1894 में पाथरीघाट जो रिवोल्ट हुआ था वो, अम, 1894 में हुआ था। नेक्स्ट है the Yandabo treaty was signed in 1826 between. तो 1826 में जो यांडाबो ट्रीटी हुआ था जिससे फिर ईस्ट इंडिया कंपनी को, अम, रूल मिल गया था, तो वो जो है वो कब हुआ था? The Yandabo treaty was signed in 1826 between, कौन से दोनों के बीच हुआ था? क्या वो, अ, East India Company and Ahom king के बीच में हुआ था, ईस्ट इंडिया कंपनी बर्मीज के बीच में हुआ था, British crown and Ahom king के बीच में हुआ था, या फिर ब्रिटिश क्राउन एंड बर्मीज के बीच में हुआ था? तो सबसे पहला ऑप्शन आप लोग इसको कैसे एलिमिनेशन की भी यूज़ कर सकते हैं। देखिए ब्रिटिश क्राउन तब आया नहीं था क्योंकि 1826 का बात हो रहा है, रिवोल्ट 1857 में हुआ था जो रिवोल्ट, उसके बाद ब्रिटिश क्राउन ने शासन लिया था, पर उससे पहले कौन थे? ईस्ट इंडिया कंपनी। मतलब हम लोग के करेक्ट ऑप्शन में ए या बी का है होगा ना, तो इसमें कौन सा आंसर करेक्ट है आप लोग सोच के बताइए। नेक्स्ट है, अ, East India Company and Burmese, तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है East India Company and Burmese. Sadiya Khowa Gohain was a, Sadiya Khowa Gohain कौन थे? सदिया खोवा गोहाई कौन थे ये इसमें बताना है। तो क्या वो, वो ये जो पोस्ट है सदिया खोवा गोहाई ये क्या है? क्या वो जमींदार थे, किंग, फ्रंटियर ऑफिसर या फिर नेवल कमांडर? कौन से, कौन से पोस्ट को सदिया खोवा गोहाई का नाम दिया गया था? तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है फ्रंटियर ऑफिसर। फ्रंटियर ऑफिसर लोग को सदिया खोवा गोहाई बोला जाता था। Which Ahom ruler was popularly known as Dihingia Raja? तो दिहिंगिया राजा, स्वर्गनारायण हम लोग ने देख लिया, दिहिंगिया राजा किनको बोला जाता था ये हम लोग देखते हैं। दिहिंगिया राजा क्या option A Suhungmung, option B Suklengmung, Rudra Singha या शिवसिंह? तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो सुहुंगमुंग है। तो सुहुंगमुंग को दिहिंगिया राजा बोला जाता था, सुहुंगमुंग को दिहिंगिया राजा भी बोला जाता था। Which of the following Ahom king conducted the first ever census? First ever census Assam में किन्होंने कंडक्ट किया था? क्या उस ऑप्शन में है रुद्र सिंह, उदयादित्य सिंह, सुहुंगमुंग या सुकली सुलिकफा? तो कौन है जिन्होंने पहला सेंसस किया था? तो इसका जो करेक्ट आंसर है आप लोग ने सोच लिया होगा, इसका करेक्ट आंसर है सी सुहुंगमुंग। तो सुहुंगमुंग ने पहला सेंसस किया था। Turbak, a Gaur commander, invaded Assam in which year? Turbak ने कौन से साल में आ, इन्वेड किया था आसाम को? तो 1532, 1530, 1527 या 1528। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है 1532। 1532 में आ, आ, तुर्बक ने वो किया था, मतलब इन्वेड किया था आसाम को। नेक्स्ट क्वेश्चन इसी के ऊपर बेस्ड है कि तुर्बक जब, जब तुर्बक ने जब इन्वेड किया था आसाम, तब अहोम रूलर कौन थे तब के समय? इसका ऑप्शन है सुहुंगमुंग, उदयादित्य सिंह, जयध्वज सिंह न रुद्र सिंह। सुहुंगमुंग, उदयादित्य सिंह, जयध्वज सिंह और रुद्र सिंह। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है सुहुंगमुंग। सुहुंगमुंग के शासनकाल में ही तुर्बक ने ये आसाम को इन्वेड किया था और उन्होंने फेस किया था सुहुंगमुंग के बेटे को जिसका नाम था सुकलेन। नेक्स्ट, नेक्स्ट है which Ahom ruler created the position of Borpatra Gohain. Borpatra Gohain जो पोस्ट है वो किन्होंने क्रिएट किया था? ऑप्शन सुकाफा, सुदांगफा, सुपिनफा, सुहुंगमुंग। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है सुहुंगमुंग। सुहुंगमुंग ने बोरपात्र गोहाई का पोस्ट है वो आ, मतलब क्रिएट किया था। नेक्स्ट है what is the state tree of Assam. ये सबको पता होगा। What is the state tree of Assam? सेगा, सेगुन, होलोंग, बेम्बो, नीम। कौन सा है? तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है Hollong. Hollong is the state tree of Assam. Manas National Park falls in. Manas National Park कहाँ पे आता है देख लेते हैं हम लोग। क्या वो बाक्सा एंड बरपेटा डिस्ट्रिक्ट में है, चिरांग एंड बाक्सा डिस्ट्रिक्ट में है, चिरांग एंड बोंगाईगांव डिस्ट्रिक्ट में है, या बाक्सा एंड बोंगाईगांव डिस्ट्रिक्ट में है? तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है Chirang and Baksa district. Chirang and Baksa district में है मानस नेशनल पार्क। हम लोग ने इसके बारे में पूरा डिटेल्ड पढ़ के रखा है। अगर आप लोग ने नहीं देखा, मैं इधर आई टैब लगा दूंगा नेशनल पार्क्स के विषय में आसाम के, तो आप लोग उसमें जाके देख सकते हैं। Which of the following river does not originate in the hills of Arunachal? कौन सा रिवर इनमें से कौन सा रिवर अरुणाचल, अरुणाचल में ओरिजिनेट नहीं होता है? तो ऑप्शंस है Dihing river, Kameng river, Dibang river, Kolong river. Dihing river, Kameng river, Dibang river या Kolong river. Does not originate बोला है, तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है कोलोंग रिवर। कोलोंग रिवर अरुणाचल से ओरिजिनेट नहीं होता है। बाकी जो है Dihing river, Kameng river and Dibang river, ये सब अरुणाचल में ओरिजिनेट होते हैं।
नेक्स्ट जो है, what is the length of the river Brahmaputra in India? Brahmaputra का लेंथ इंडिया में कितना है, ये टोटल नहीं बोला है। टोटल तो देखिए चाइना से शुरू होता है, तो चाइना से होके आके फिर अरुणाचल में एंटर करता है, ए, अरुणाचल में एंटर करता है, फिर इंडिया में हो जाता है। तो तब से, अ, जब तक बांग्लादेश में नहीं घुसता है तब तक तो इंडिया का कितना ले-, इंडिया में ब्रह्मपुत्र का कितना लेंथ है ये पूछा है। तो ऑप्शन है 910 किलोमीटर, 915 किलोमीटर, 916 किलोमीटर या 918 किलोमीटर। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है 916 किलोमीटर, जो हम लोग का ब्रह्मपुत्र का लेंथ है इंडिया में। In which district the Shri Surya Pahar is located? Shri Surya Pahar या श्री सूर्य पहाड़ कहाँ पे लोकेटेड है? ऑप्शंस धुबरी, गोवालपारा, दौरंग या चिरांग। तो कौन से डिस्ट्रिक्ट में हम लोग का श्री सूर्य पहाड़ लोकेटेड है? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है गोवालपारा। गोवालपारा में श्री सूर्य पहाड़ लोकेटेड है। नेक्स्ट है which one is the highest peak in Assam? इनमें से कौन सा हाईएस्ट पीक है आसाम का? तो ऑप्शन में है नीलाचल पीक, लाइके पीक, पटकाई पीक या कंदुली पीक। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है लाइके पीक। तो लाइके पीक आप लोगों को याद रखना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Laike peak is the highest peak of Assam. When was the Kaziranga inscribed as UNESCO World Heritage Site? Kaziranga को वर्ल्ड हेरिटेज साइट का दर्जा कब दिया गया था? ऑप्शन है eighteen, nineteen eighty, nineteen eighty two, nineteen eighty three या 1985। तो इसके बारे में भी डिस्कस किया, आप लोग फिर से उसमें देख सकते हैं। काजीरंगा के विषय में पूरा डिस्कस किया गया था, तो उस वीडियो को आप लोग देख सकते हैं। मैं प्लेलिस्ट दे दूंगा और इधर आई टैब में भी आप लोगों को मिल जाएगा ये वीडियोस। तो प्लेलिस्ट, तो ये जो है इसका जो, अ, करेक्ट आंसर है वो है 1985। 1985 में, अ, यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट का दर्जा मिला था काजीरंगा नेशनल पार्क को। Next, Brahmaputra after joining Teesta, इधर तीस्ता है ये दिख नहीं रहा है, ठीक है, तो Teesta river is known as, तो तीस्ता रिवर को ज्वाइन करने के बाद ब्रह्मपुत्र का नाम क्या हो जाता है? तो इसका जो करेक्ट, अ, करेक्ट आंसर नहीं, इसका जो ऑप्शन है वो है जमुना, पद्मा, मेघना या दिहांग। जमुना, पद्मा, मेघना या दिहांग। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है जमुना। जमुना के नाम से जाना जाता है हम लोग का जो ब्रह्मपुत्र है, वो जब ब्रह्मपुत्र जब तीस्ता के साथ मिल जाता है तो उसको बोला जाता है, अ, पद्मा, अ, नहीं, अम, जमुना, ठीक है।
जमुना बोला जाता है। नेक्स्ट है which forest is single handedly planted by Jadav Payeng? Jadav Payeng बहुत ही इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी है, वो हम लोग के फॉरेस्ट मैन ऑफ आसाम के हिसाब से भी जाना जाते हैं। तो फॉरेस्ट जो जादव पायेंग है उन्होंने कौन सा फॉरेस्ट को पूरा अपने हाथों से लगाया था, मतलब उधर के उस फॉरेस्ट में ट्रीज लगाया था? Barnadi forest, Molai forest, Barail forest, Dihing forest. बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है मोलाई फॉरेस्ट। तो मोलाई फॉरेस्ट को जादव पायेंग ने खुद अपने हाथों से पूरा सिंगल हैंडेडली प्लांट किया था उधर ट्रीज। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है the Bhupen Hazarika Setu Dhola Sadiya bridge. देखिए धोला शोदिया ब्रिज का दूसरा नाम है भूपेन हजारिका सेतु, ये भी डिस्कस किया था मैंने पहले जब प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को डिस्कस कर रहे थे। Is constructed over which river, कौन से रिवर के ऊपर ये कंस्ट्रक्ट किया गया था? ऑप्शंस में है ब्रह्मपुत्र, बराक, दिहांग, लोहित। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है लोहित। तो आज के लिए इतना ही क्वेश्चंस। आप लोगों को आशा करता हूँ सब क्वेश्चंस आप लोगों ने आंसर अटेम्प्ट किया होगा। करेक्ट हुआ नहीं हुआ वो अलग बात है, पर अटेम्प्ट करना आप लोग। आ, तो आज के लिए इतना ही। Thank you. जय हिंद, जय आसाम।